लड़कियां लड़कों को भया क्यों बोलती है यह जानते हुए भी कि आप उससे प्यार करते हैं। लड़कियां लड़कों को भया कहने का कई कारण हो सकते हैं, जहां उनके प्रणर के बावजूद भी यह स्थिती हो सकती है। परंपरा, कुछ सांस्कृतिक या पारिवारिक परंपराओं में लड़कियां अपने प्रेमिकों को भया कहने के लिए प्रशिक्षित होती है यह बिना अनुचित्ता के हो सकता है देखरेख इसका मतलब है कि देखरेख या संरक्षन हेतु वह युवक को भया मानती है यह प्रेम में होने के बावजूद इस तरह की भावना हो सकती है आत्मसंरक्षन लड़की इस शब्द का उप्योग अपनी आत्मसंरक्षन के लिए कर सकती है यह उसे दिल को बंद करने में मदद कर सकता है कभी-कभी लड़कियां इस शब्द का उप्योग असहस्ता या घेरे में पहुँचने से बचने के लिए कर सकती है यह एक तरह का दूरी का एहसास पैदा कर सकता है इन सब के अलावा कभी-कभी यह बस उसकी स्वभाव का हिस्सा भी हो सकता है यह समझना चाहिए कि भाईया बोलना अनिच्छा या अप्रेणा से नहीं होता है यह बहुत ही व्यक्तिगत कारणों से हो सकता है लड़कियां लड़कों को भाईया या भाई बोलती है जो आपके स्तर के नस्दीक होता है लेकिन एक रोमांटिक संबंध से अलग होता है इस संबंध को भाई भन के संबंध के रूप में समझा जाता है जो एक अनुभूती और समवेदन शीलता की भावना को जताता है जबकि रोमांटिक संबंध एक अलग भावना को जताता है इसलिए लड़किया उन लड़कों को भईया या भाई बोलती हैं जो उन्हें अपने व्यवहार के माध्यम से समझने के लिए संकेत देते हैं इससे प्यार करने की भावना से कोई संबंध नहीं होती है और यह एक निश्चित संबंध का व्यक्तिगत विवर्ण नहीं होता अगर इस वीडियो से कुछ नया जाना हो तो हमारे इस यूट्यूब चैनल फैक्टर प्रदीप को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दे मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद